Hello student, once again you are most welcome in this class in which I am going to teach you English Readers Class 8th, that is UP Board English Reader Class 8th. Chapter is 5. इसका लेसन पढ़ने वाले हैं 5, Playing things. ये पोएम है रिटन बाय rabindranath tagore. Rabindranath tagore ने बहुत सी ऐसी ऐसी छोटी छोटी बच्चों के लिए सुंदर सुंदर कविताएं लिखी हैं, उन्हीं में से एक ये कविता ली गई है Playing things, यानी चीज़ों के साथ खेलना। इसमें देखिएगा एक चित्र दिखाया गया, इससे हम पहले समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें क्या कहा गया है। देखिएगा यहाँ पर एक पर्सन है, यानी कवि मान के चलिएगा, और यहाँ पर एक बच्चा, बच्चा सुबह सुबह उठ करके टूटी लकड़ियों से फटे टूटी चीज़ों के साथ वह खेलना शुरू कर देता है। और इधर एक जेंट्स हैं जो अपने काम में जुटे हुए हैं, तो वो इन्हें सोच करके इस, ये कवि इस बच्चे को देख करके कविता लिखता है। तो देखिएगा उस कविता में क्या कहा गया। कवि कहता है, child how happy you are sitting in the dust. How happy, how happy means कितने खुश, कि बच्चे तुम मिट्टी में बैठे कितने अच्छे लग रहे हो। How happy you are sitting in the dust, या आप मिट्टी में बैठ करके कितने खुश हो, मिट्टी में बैठ करके आप खेल रहे हो उसके बावजूद भी कितने आप खुश हैं। तो child how happy sitting in the dust, मिट्टी में बैठे आप खेल रहे हैं और आप अपने को कितना खुश महसूस कर रहे हैं। Playing with the broken twig all the morning, all the morning means रोज सुबह, यानी सुबह सुबह उठ कर के आप टूटी हुई टहनियों के साथ खेल खेलते हो। Playing with broken twig all the morning, यानी आप सुबह उठ के उस मिट्टी में बैठ जाते हो और, और टूटी हुई छोटी छोटी पेड़ की टहनियों के साथ खेलना शुरू कर देते हो। I smile at your play with that little bite of broken twig. अब वो कवि क्या कहता है, मुझे हंसी आती है। I smile at your play, आपके खेलों पर मुझे हंसी आती है। With little bite of broken twigs, little bite means छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, ब्रोकन ट्विग्स मीन्स टूटी हुई टहनियाँ, टूटी हुई टहनियों के छोटे छोटे जो टुकड़े हैं उनसे आप जो खेल बनाते हो या उनके साथ जो आप खेलते हो उसे देख करके मुझे आप पर हंसी आती है। I am busy my accounts. अब देखो अकाउंट क्या होता है, लेखा जोखा, हिसाब किताब। अब वो लेखक कहता है मैं तो बड़ा बिजी रहता हूँ। I am busy with my accounts, हम तो अपने हिसाब किताब में बिजी रहते हैं। Adding up figures by the hours, hours means घंटों, और घंटों अपने आंकड़ों को जोड़ता घटाता रहता हूँ। तो कवि कहता मैं तो बड़ा अपना अपने काम में बिजी रहता हूँ, हमारे पास इतने काम हैं हिसाब किताब के, जोड़ने घटाने के, उनमें मैं बिजी रहता हूँ, और आप जो खेल खेलते हो उन्हें देख करके मुझे आप पर हंसी आती है और आप इस मिट्टी में बैठ करके अपने को कितना खुश महसूस करते हो।
नेक्स्ट स्टेंजा इसका। नेक्स्ट है perhaps you glance at me and think. देखो ग्लांस मीन्स होता है देखना, परहैप्स मीन्स शायद, you glance at me and think, शायद तुम जब मुझे देखते होगे तो ये सोचते हो, जब मुझे आप देखते हैं तो आप क्या सोचते होंगे, ये कवि कह रहा है। क्या कह रहा है कवि कि what a stupid game to spoil your morning with. मतलब वो कवि कह रहा है जब बच्चा ये मेरी तरफ देखता होता, देख, देखता हो या जब भी देखता है हमको तो ये क्या सोचता होगा कि हम बहुत बेवकूफ़ आदमी हैं, मूर्ख हैं, जो अपने सुबह को खराब कर देता हूँ। What a stupid game to spoil your morning with, कि हम कितना मूर्खों जैसा खेल खेलते हैं जिससे अपना सुबह सुबह पूरा खराब कर देते हैं। ये थिंकिंग किसकी, बच्चे की तरफ किससे है, हमारे लिए। यानी कवि कहता है कवि की, कवि की, की तरफ बच्चे की सोच कवि के लिए कि तुम क्या खेल खेलते हो, अपना हिसाब किताब लगा देते हो और पूरी पूरी सुबह अपनी खराब कर देते हो इन जोड़ने घटाने अकाउंट बनाने में। अब क्या कहता है वो कवि, child I have forgotten the art of being observed in sticks and mud pipes. अब कवि क्या कहता है, बच्चे मैं ये सब खेल भूल चुका हूँ, जो खेल आज आप खेल रहे हो, ऑब्जर्व मीन्स वैसे इकट्ठा करना भी कह सकते हैं या किसी चीज़ को देखना भी कह सकते हैं। तो वो क्या कह रहा है, हम तो ये सब लकड़ियों को छोटी छोटी टहनियों को इकट्ठा करके, मड पाइप्स मिट्टी के पाइपों को इकट्ठा करके खेल खेलने वाले जो हमारा समय था वो निकल चुका है और हम हम इन सब चीज़ों को भूल चुके हैं। तो ये कवि की अपनी स्वयं की कल्पना है कि बच्चा हमें देख करके क्या सोचता होगा, उसका हम क्या जवाब दें। तो एक बार फिर समझिएगा कि perhaps you glance at me and think, तो कवि कहता बच्चा शायद जब हमें देखता हो तो ये सोचता होगा कि हम कितने what a stupid game, कि हम कितने मूर्खों वाले खेल खेलते हैं जिससे हमारा सुबह का जो सारा समय सुबह का है सब बेकार हो जाता है। Child I have forgotten the art of being observed the sticks and mud pipes. अब कवि उसके जवाब में क्या कहता है कि बच्चे हम ये सब खेल तो खेलना भूल चुके हैं, हमारा जब समय तुम्हारे जैसा रहा होगा तब हम भी इन खेलों को खेला करते। नेक्स्ट स्टेंजा इसका, I seek out costly plaything. अगले स्टेंजा अब कवि क्या कहता है, I seek out costly plaything. देखो सीक आउट मीन्स होता है खोजना, डिस्कवर करना, बनाना। I seek out costly plaything, हम तो महंगे महँगी महंगी महंगी चीज खेलों के सामान इकट्ठे कर रहे हैं। कवि कहता है कि हम अब इन छोटी चीज़ों के साथ नहीं खेलते हैं, हम कॉस्टली चीज़ों के साथ खेलते हैं। I gather lumps of lumps of gold and silver. देखो गैदर मीन्स होता है इकट्ठा करना, लम्प्स मीन्स कहिएगा ढेरों, ठीक है, गोल्ड एंड सिल्वर, अब हम तो काय में इकट्ठे करने में लगे हुए, हम तो ऐसी कीमती सामान इकट्ठे करने में लगे, सोना चांदी के ढेर इकट्ठे करने में लगे हुए, अर्थात अब हम तो कमाने में लगे हुए हैं, पैसा इकट्ठा करने में लगे हुए हैं, आप ये अपने सेंस में कह सकते हो। तो कभी कहता अब हम तो ऐसे काम करते हैं जिससे हमें इनकम हो, हमारे पास पैसा आए, ऐसे खेलों में हम खेलने में लगे रहते हैं। अब तुम्हारे जैसे छोटे छोटे खेल अब हम नहीं। Whatever you find you create your glad, glad means होता खुश होना, ग्लेड गेम्स। अब कवि उस बच्चे के लिए क्या कहता है कि with whatever you find, आपको जो कुछ भी मिलता है, आप छोटे बच्चों को देखते होंगे उन्हें जो कुछ भी मिल जाए वो उसी का खेल बना लेते हैं, टूटी फूटी चीज, लकड़ी, कुछ भी हो, वो उसके साथ एक खेल बना करके खेल के खेलते हैं और खुश रहते हैं, ऐसा देखा जाता है। तो with whatever you find कि आपको तो जो कुछ भी मिल जाता है, you create, you create मतलब आप उसको बना लेते हैं, your Glade games, अपना मनपसंद खेल, आपको जो कुछ भी मिल जाता है अपना मनपसंद खेल आप क्रिएट कर लेते हैं। अब लेखक क्या कहता है, I spend both my time, both my time यानी दोनों चीजें, कौन कौन, टाइम और टाइम एंड my strength, अपनी, अपना समय और अपनी पूरी शक्ति हम दोनों काय में खर्च करते हैं। देखो स्पेंड मीन्स होता है खर्च करना। I spend both my time and my strength, हम तो अपनी दोनों चीजें समय और शक्ति किस पर खर्च करते हैं, over things I can I never can obtain, ऐसी चीजों में खर्च करते हैं जिन्हें हम कभी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। देखो कवि खुद जानता है इस चीज को, हम जिन चीजों पर अपना समय बर्बाद कर रहे हैं वो हमें कभी मिलने वाली नहीं है। I spend both my time and my strength over things I never can obtain, ऐसी चीजों में खर्च करता हूं जो हमें कभी प्राप्त होने वाली नहीं है। और अगली लास्ट स्टेंजा की लास्ट पंक्तियां हैं, I am इन, आगे कह रहा है, in my frail canoe I struggle to cross the sea of desire. मतलब इनका अर्थ क्या है, सी ऑफ डिजायर एक तरीके से फ्रेजल वर्ड भी है ये, कि एक ऐसी चीज यानी एक ऐसा समुद्र नहीं होता, समुद्र में कभी पार ना होने वाला, यानी एक ऐसा काम जो कभी खत्म होने वाला ना हो। सी ऑफ डिजायर को कह सकते हैं, यानी अनंत इच्छा जिसकी पूर्ति नहीं की जा सकती है। डिजायर मीन्स होती इच्छा, सी ऑफ डिजायर माने समुद्र पाने की इच्छा, या आप ये कह सकते हैं कि ऐसी हमारी इच्छा जिसको हम कभी प्राप्त नहीं कर सकते, जो कभी पूरी नहीं की जा सकती। तो आई अब फ्रेल मीन्स होता है कमजोर, कैन्यू कह सकते हैं हम नाव, यानी कमजोर नाव, डोंगी होती है ऐसे पानी में चलाने वाली। तो इसकी ये कल्पना है कवि की, I in my frail canoe I struggle, मैं अपनी कमजोर नाव के द्वारा अपनी अनंत इच्छाओं को पार करने का संघर्ष करता हूँ। देखो I struggle to cross, struggle means होता है संघर्ष करना, टू क्रॉस मीन्स पार करना। The sea of desire in my frail canoe means अपनी कमजोर नाव में बैठ करके मैं एक ऐसे समुद्र को पार करने की कोशिश कर रहा हूँ जो शायद कभी पार नहीं कर पाऊंगा। अर्थात अपनी कमजोर इच्छा शक्तियों के साथ हम बहुत कुछ पाने की कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन हमें वो मिलने वाली नहीं है। मतलब ये कभी कल्पना है, आप जितना अच्छा करके आप समझ सकते हो वो समझ सकते हो। तो in my frail canoe I struggle to cross the sea of desire, यानी अपनी कमजोर नाव में बैठ करके हम समुद्र को पार करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब कमजोर नाव होगी तो हम समुद्र पार नहीं कर सकते। अर्थात अपनी कमजोर इच्छा शक्ति के साथ हम बहुत बड़ी चीजों को प्राप्त करने की कोशिश में लगे हैं जो कि शायद हमें होने वाली नहीं है। और लास्ट लाइन है and forget that, and forget, देखो फॉरगेट मीन्स होता है भूल जाना। And forget that I too am playing a game, और मैं ये भूल चुका हूँ कि जो मैं काम कर रहा हूँ वो भी तो एक खेल ही है। अर्थात तुम अपने हिसाब के खेल खेल रहे हो और मैं अपने हिसाब के खेल खेल रहा हूँ। अर्थात जो मैं काम कर रहा हूँ, अकाउंट बनाने में बिजी हूँ, पैसा कमाने में बिजी हूँ, ये भी तो मेरा एक खेल ही है। तुम लकड़ी, टूटी लकड़ियाँ और मिट्टी के पाइप के साथ खेल रहे हो और हम सोना चांदी इकट्ठा करने में लगे। अर्थात अपनी अपनी जगह पर दोनों खेल ही हैं। कभी ये कहता मैं तो ये भूल गया हूँ कि हम भी एक खेल ही खेल रहे हैं। रविंद्रनाथ टैगोर, ये रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी गई पोएम है। हमने आपको इसका हिंदी अर्थ समझाने की कोशिश की, आशा करता हूँ आपने समझी होगी। अगली क्लास में समझेगी इसकी exercise. That's all.